Hello friends, welcome back to my channel. दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं हमारे breast size के बारे में। दोस्तों, हम हमारी पर्सनालिटी की बात करते हैं, हमारे वज़न घटाने की बात करते हैं, हमारे चेहरे की बात करते हैं, दुबले पतले मोटे पूरी पर्सनालिटी की बात करते हैं, ऊपर से लेकर नीचे तक हमारी पूरी पर्सनालिटी की बात हम खुलकर करते हैं, लेकिन हम हमारे breast size की बात इतने खुलकर नहीं कर पाते, खासकर महिलाएँ बिल्कुल भी नहीं कर पाती। तो आज का वीडियो हमारा इसी टॉपिक पर है कि हमारा breast size कैसा होना चाहिए। दोस्तों, अगर किसी का breast size बिल्कुल भी नहीं बढ़ रहा तो ये रेमेडी उसके लिए है। आप इस रेमेडी को एक बार ट्राई कीजिए, आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा। फर्स्ट इंग्रेडिएंट मैंने यहाँ पर लिया है वैसलीन, यानी कि पेट्रोलियम जेली। पेट्रोलियम जेली आपके breast size को इंक्रीज़ करने में यानी कि बढ़ाने में मदद करेगा, साथ ही साथ आपके ब्रेस्ट को शेप में लाने में बहुत ही ज़्यादा मदद करेगा। तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा वैसलीन यानी कि पेट्रोलियम जेली ले लिया है। पेट्रोलियम जेली से जब हमारे ब्रेस्ट पर मालिश होगी तो हमारे breast size बढ़ने लगेगा। आपने कई क्रीम यूज़ कर लिए होंगे, मार्केट से लाकर कई ऑयल यूज़ कर लिए होंगे, फिर भी वो वर्क नहीं करा होगा। लेकिन एक बार इस घरेलू रेमेडी का उपयोग आप कीजिएगा, क्योंकि वैसलीन में कुछ इंग्रेडिएंट हम मिलाकर ऐसा ऐसी रेमेडी बनाएंगे जिससे आपका breast size में आपको तीन दिन में फ़र्क दिखने लगेगा और आपका breast size धीरे धीरे बढ़ने लगेगा। जी हाँ दोस्तों, एक बार इस रेमेडी को ट्राई कीजिएगा और ट्राई करने के बाद अनुभव मेरे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिएगा। सेकेंड इंग्रेडिएंट मैं यहाँ पर डाल रही हूँ एलोवेरा। आप सभी को पता है एलोवेरा एक ऐसा पौधा है जो ऐसी कोई सी भी रेमेडी नहीं है जिसमें एलोवेरा यूज़ ना होता हो। एलोवेरा भी आपके breast size को इंक्रीज़ करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेगा, आपके breast size ko shape में लाने में बहुत ही ज़्यादा मदद करेगा, आपके ब्रेस्ट को टाइट करने में बहुत ही ज़्यादा मदद करेगा। अगर आपको आपके बच्चों की फीडिंग के दौरान आपके जो ब्रेस्ट है बहुत ही ज़्यादा लूज़ हो गए हैं तो इस इससे मालिश करने के बाद आपका जो है breast size बहुत ही ज़्यादा टाइट हो जाएगा और आप चाहे कैसा भी ड्रेस पहने, ड्रेसिंग लुक अप, अपना कैसा भी बनाएं, आप परफेक्ट दिखेंगे दिखेंगे। अभी मैं यहाँ पर ले रही हूँ कोकोनट ऑयल। मैंने यहाँ पर थोड़ा सा कोकोनट ऑयल लिया है क्योंकि मैं थोड़ी सी रेमेडी बना रही हूँ, ज़्यादा बनाएं और आप बनाकर रख ले और एक हफ़्ता डेली इस इसे मालिश करें, आपको रिज़ल्ट हंड्रेड परसेंट मिलेंगे। और मुझे भरोसा है कि मात्र तीन दिन में ही आपको इसका रिज़ल्ट मिलने वाला है। देखिए, इन तीनों को मैंने वैसलीन, एलोवेरा और कोकोनट ऑयल, इन तीनों को मिला लिया है। आपने अगर मार्केट से कई क्रीम लाकर भी यूज़ कर ली है और उससे भी आपको फ़ायदा नहीं मिला है तो आप बस इस रेमेडी से आपको फ़ायदा मिलना ही है, हंड्रेड एंड वन परसेंट मिलना है। आप अपना अनुभव मेरे साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। देखिए, ये वीडियो हमारा बनकर, ये रेमेडी हमारी बनकर, रेमेडी हमारी जो बनकर रेडी है। अब इसको लगाना कैसे है वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी कि कैसे लगाना है। देखिए, पहले तो हमें इसे बहुत अच्छे से मिला लेना है क्योंकि इसमें वैसलीन है, एलोवेरा जेल है और कोकोनट ऑयल है। देखिए, अपने हाथों में इसे ले लीजिए और दोनों हाथों से नीचे से ऊपर की ओर इस इस तरीके से मालिश कीजिए, नीचे से ऊपर की ओर। ये साइड से भी इस तरीके से नीचे से ऊपर की ओर अपने ब्रेस्ट पर मालिश कीजिए और ये नीचे से ऊपर की ओर इस तरीके से बिल्कुल पंद्रह मिनट तक ऐसे आप मालिश कीजिए और एक हफ्ता तक मालिश कीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching friend.